अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं Bilal Zafar shadibudget चैनल से आज आपको एक बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन का आंसर देने जा रहा हूँ इस वीडियो में, जो कि मेरे बहुत से व्यूअर्स ने बार बार मुझसे पूछा है। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि मैं अपनी सारी वीडियोस के कमेंट्स पढ़ता हूँ और एक क्वेश्चन जो कमेंट्स में मुझे बार बार नज़र आया वो ये था कि हम एसी लेने जा रहे हैं, हमें एक टन का एसी लेना चाहिए या डेढ़ टन का एसी लेना चाहिए। प्राइस तो डेफिनेटली एक फैक्टर होता ही है, लेकिन प्राइस को भी आप एक साइड पर कर दें, लोगों को समझ ही नहीं होती कि उनको एक टन का एसी चाहिए या डेढ़ टन का एसी चाहिए। उनको किसी ने नहीं बताया हुआ कि एक टन का एसी कितने एरिया के लिए काफ़ी होता है या डेढ़ टन का एसी कितने एरिया के लिए रिक्वायर्ड होता है, या कितना बड़ा आपका कमरा है तो आपको दो टन का चाहिए होगा। ये क्वेश्चन मैंने बार बार अपने कमेंट्स में पढ़ा है, तो मैंने डिसाइड किया कि फ़ाइनली आपको इस चीज़ का आंसर दे दूं। यही दिन है कि बहुत सारे लोग एसीज़ ख़रीदने जा रहे हैं, तो इस क्वेश्चन का आंसर जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें ताकि आपको सारी बात समझ में आए। इसका जवाब देने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि मैं एक एक करके तमाम एसीज़ के रिव्यूज़ देने वाला हूं, Inverter ACs के, अपने आने वाली वीडियोज़ में। तो बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ होने वाली हैं आप सबके लिए, ख़ास तौर पे उन लोगों के लिए जो आने वाले दिनों में डीसी Inverter ACs लेने का इरादा रखते हैं, उनके लिए बहुत यूज़फुल कंटेंट होगा। सो आप सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैं उम्मीद करता हूँ आपने अब तक सब्सक्राइब कर लिया होगा। तो चलें बढ़ते हैं आंसर की जानिब। व्यूअर्स, मैं आपको आंसर भी बताता हूँ और सोर्स भी बताता हूँ आंसर की कि मैंने इन्फॉर्मेशन कहाँ से ली है। पहले मैं आपको आंसर बता दूँ। अगर आपके कमरे का साइज़ 80 से 120 स्क्वायर फुट के दरमियान है, मतलब कम अज़ कम 80 या ज़्यादा से ज़्यादा 120 स्क्वायर फुट के बराबर आपका एरिया है। ये कैसे होगा? मतलब अगर फ़र्ज़ करें आपका 10 फुट बाय 12 फुट का कमरा है, ठीक है, तो आपको एक टन का एसी काफ़ी होगा। 10 बाय 12 या 120 के आप कई सारे वो निकाल सकते हैं, लेकिन दोनों को मल्टीप्लाई करके जब तक 120 स्क्वायर फुट बनता है उसके लिए आपको एक टन का एसी चाहिए। अगर आपका कमरा उससे बड़ा है लेकिन 190 स्क्वायर फुट तक है, फ़र्ज़ करें कि 10 बाय 19 है, 10 फुट एक तरफ है और 19 फुट उसकी लंबाई है, तो आपको डेढ़ टन का एसी चाहिए। मतलब 120 स्क्वायर फुट तक आपको एक टन का चाहिए, 190 स्क्वायर फुट तक आपको डेढ़ टन का एसी चाहिए। और अगर आपका कमरा 300 स्क्वायर फुट तक है तो फिर आपको दो टन का एसी चाहिए। व्यूअर्स, ये जो इन्फॉर्मेशन है इसकी सोर्स है Viva Home Comfort. उसका मैं आपको लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, आप उसको ख़ुद भी पढ़ सकते हैं।
और ये इन्फॉर्मेशन मैंने आपको इसलिए दी बिकॉज़ एक और वेबसाइट पर भी मुझे ठीक यही इन्फॉर्मेशन, मतलब इससे बिल्कुल मिलती जुलती इन्फॉर्मेशन, मतलब मैंने मल्टीपल सोर्सेज को देखा है तो सब में मुझे यही आंसर मिला है, इसलिए मैं आपके साथ इसको शेयर करना ज़रूरी समझा। तो एक और जो वेबसाइट है उस पर जो मुझे आंसर मिला वो ये था कि आपका कमरा अगर 120 स्क्वायर फुट तक है, 100 से 120 स्क्वायर फुट तक, तो आपको 1 टन का एसी चाहिए। अगर आपका कमरा 180 स्क्वायर फुट तक है तो आपको 1.5 टन का एसी चाहिए। और अगर आपका कमरा 180 स्क्वायर फुट से बड़ा है तो फिर आपको 2 टन का एसी चाहिए। तो व्यूअर्स, ये जो मैंने आपको दूसरा आंसर दिया इसकी सोर्स है Times of India, India Times dot com. उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में देता हूँ। जब भी आप एसी लेने जाएं तो एक चीज़ आप ज़रूर ये कर लें कि जाने से पहले अपने रूम का मेजरमेंट ले लें, देखें कि वो 10 बाय 12 का कमरा है या 10 बाय 19 का कमरा है या 12 बाय 14 का कमरा है या 13 बाय 15 का कमरा है, जो भी है 120 स्क्वायर फुट से कम है तो फिर आपको 1 टन का चाहिए। अगर 120 स्क्वायर फुट से ज़्यादा लेकिन 180 या 190 से कम है स्क्वायर फुट में तो फिर आपको 1.5 टन का चाहिए। और अगर आपका 190 से ज़्यादा बड़ा कमरा है तो फिर आपको 2 टन का चाहिए। लेकिन खाली आपके कमरे का साइज़ ही एक फैक्टर नहीं है जो ये डिसाइड करता है कि आपको 1 टन का चाहिए, 1.5 टन का चाहिए या 2 टन का एसी चाहिए। ये इस चीज़ पर भी मुनहसर है कि आप ग्राउंड फ्लोर पर रहते हैं या फर्स्ट फ्लोर पर रहते हैं। और ऑब्वियसली इस चीज़ पर भी मुनहसर है कि आप जिस इलाके में रहते हैं वहाँ पर कितनी गर्मी पड़ती है। बिकॉज़ आपको पता है कि जैसे मरी हो गया या आज़ाद कश्मीर हो गया, इस तरह के इलाके जो हैं ये रिलेटिवली ठंडे रहते हैं, इनमें बहुत ज़्यादा टेम्परेचर नहीं होता। जबकि दूसरी तरफ लाहौर या कराची या इवन पिंडी में भी बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है। खैर ये तो एक फैक्टर है ही, लेकिन ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि आप ग्राउंड फ्लोर पर रहते हैं या फर्स्ट फ्लोर पर रहते हैं। बिकॉज़ 120 स्क्वायर फुट का कमरा जो ग्राउंड फ्लोर के ऊपर है वो उस कमरे से ज़्यादा ठंडा होगा जो 120 स्क्वायर फुट का ही है लेकिन फर्स्ट फ्लोर पर है। बिकॉज़ आपको पता है फर्स्ट फ्लोर के ऊपर छत होती है अक्सर, क्योंकि डबल स्टोरीड होम्स होते हैं हमारे यहाँ पर, सारा दिन उसमें धूप पड़ पड़ के वो छत बहुत तपी हुई होती है, तो आपका कमरा बहुत ही ज़्यादा गर्म होता है। तो अगर तो आपका 120 स्क्वायर फुट तक का, का ही कमरा है लेकिन फर्स्ट फ्लोर पर है, तो मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा कि आप 1.5 टन का एसी ले लें, तो वो आपके लिए ज़्यादा सेफ़ रहेगा। बिकॉज़ अक्सर ब्रांड्स के 1 टन और 1.5 टन के प्राइसेस में जो मैंने डिफरेंस देखा है वो मुश्किल से 10 से लेके 12 या 14 हज़ार तक का डिफरेंस होता है। 1.5 से 2 टन में ज़्यादा डिफरेंस होता है। तो 10-12 हज़ार के पीछे आप अगर एक ऐसा एसी लेकर आ जाएंगे जिसकी परफॉर्मेंस से आप सेटिस्फाइड ना हो तो आपके 60 या 70 हज़ार रुपये ज़ाया जा सकते हैं। उससे बेहतर है आप थोड़ा सा ज़्यादा खर्चा करके ऑन द सेफ साइड रह के आप 1.5 टन का ही एसी ले लें। अगर ज़रूरी नहीं कि जिस जगह आप रह रहे हैं आप वहीं पर रहते रहें, हो सकता है कल को आपको शिफ्ट होना पड़े।
आप अभी फ़र्ज़ करें ग्राउंड फ्लोर के लिए एसी ले रहे हैं तो कल को हो सकता है आपको फ़र्स्ट फ्लोर पे जाना पड़ जाए, आप हो सकता है किराए पर रहते हो या अपना घर भी आप ऊपर शिफ्ट कर लें, तो आपको फिर दोबारा एसी ख़रीदना नहीं पड़ेगा अगर आपने पहले से डेढ़ टन का लेकर रखा होगा एज अ सेफ्टी प्रिकॉशन। मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा अगर आपके पास पैसे हैं तो एक ही बार आप डेढ़ टन का लें, बेशक आपका कमरा 120 स्क्वायर फुट तक भी हो तब भी। मैंने ये किया है अपने, हालांकि मैं ग्राउंड फ्लोर पर रहता हूँ और मेरे कमरे का साइज़ है ऑलमोस्ट 135 स्क्वायर फुट के करीब, 135 स्क्वायर फुट, तो मुझे तो वैसे भी डेढ़ टन का ज़्यादा सूट करता है बिकॉज डेढ़ टन के लिए साइज़ रेंज होती है 120 टू 180 या 190। अगर मुझे कल को अपर पोर्शन में शिफ्ट होना पड़ा या कहीं भी जाना पड़ा तो मुझे बाद में दोबारा नया एसी नहीं लेना पड़ेगा डेढ़ टन का, मैंने पहले से ले रखा है, तो इंसान के लिए सहूलत हो जाती है। एक और बहुत ज़रूरी आपको मैं हिदायत देना चाहता हूँ ख़रीदारी के सिलसिले में व्यूअर्स के, अक्सर लोगों को ये मिसकंसेप्शन होता है कि अगर Inverter AC है तो ये हीट भी करता होगा और कूल भी करता होगा। तो याद रखें कि कुछ डीसी इन्वर्टर टेक्नोलॉजी में ऐसे एसीज़ हैं जो हीट एंड कूल दोनों करते हैं, जबकि कुछ मॉडल्स ऐसे हैं जो सिर्फ कूल करते हैं। बहुत से लोग तो इसलिए Inverter AC लेते हैं क्योंकि सर्दियों में भी वो सोचते हैं कि काम आ जाएगा, जो कि वाकई आता है अगर हीट एंड कूल दोनों फंक्शंस उसमें हो। तो ख़रीदने से पहले एक बार ये ज़रूर आप दुकानदार से पूछ लेना कि ये हीट एंड कूल है या कूल ओनली है। अगर कूल ओनली है तो अगर तो आपको सिर्फ गर्मियों के लिए ही चाहिए तो ठीक है, लेकिन आप अगर ये सोच कर जा रहे हैं कि उसको गर्मी सर्दी दोनों के लिए यूज़ करेंगे, फिर आप लाजमी हीट एंड कूल फंक्शन वाला एसी लें, क्योंकि ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वालिटी होती है एसी में। ये आपको तब पता चलता है जब सर्दियाँ आती हैं और आपको हीटर चलाना होता है, ख़ास तौर पे उन इलाकों में जहाँ पर गैस अवेलेबल नहीं है और लोगों को बिजली से ही काम चलाना है, तो उनको हीट एंड कूल दोनों फंक्शंस वाला एसी चाहिए। और अगर आपको बिल्कुल समझ नहीं है कि आपको शॉपिंग कैसे करनी है या आपको क्या क्वेश्चंस पूछने चाहिए, क्या स्पेसिफिकेशंस देखनी है और कोई मॉडल्स भी आपके जहन में नहीं, आप खाली जहन के साथ अगर आप शॉपिंग के लिए जा रहे हैं, एटलीस्ट ये ज़रूर दुकानदार से कहिएगा कि आपको वो वाले Inverter ACs दिखाए जो फुल डीसी इन्वर्टर हों, जो बहुत अच्छी कूलिंग करते हों, जो सबसे कम बिजली खाते हों और जिनमें हीट और कूल दोनों फंक्शंस हों, वो वाले एसीज आपको दिखाए। वीडियो अगर आपको पसंद आई है व्यूअर्स तो इसको लाइक ज़रूर करें और इसको शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। अगर आपको डिफरेंट ब्रांड्स के लेटेस्ट मॉडल्स और उनकी प्राइसेस और स्पेसिफिकेशंस पता करनी है, आप इन्हीं दिनों में डीसी Inverter AC ख़रीदने का इरादा रखते हैं और आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए, तो मैंने काफ़ी सारी वीडियोस बनाई हैं उनसे रिलेटेड, उनके लिंक्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे देता हूं, उनको आप ज़रूर एक दफ़ा देख लें ताकि आपको काफ़ी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। मैंने बहुत सारे मॉडल्स शेयर किए हुए हैं, Dawlance के भी, Gree के भी, मित्सुबिशी, चैंगहोंग रूबा और केनवुड के मॉडल्स को भी डिस्कस किया मैंने, कंपैरिजन वीडियोस भी बनाई हुई हैं।
तो उन सब के लिंक्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन में देता हूँ, उनको ज़रूर आप देख लें। तो आपको जब आप एसी ख़रीदने जाएंगे तो पहले से आपके माइंड में प्राइस का भी अच्छा आइडिया आपको होगा और कौन सा एसी आपको लेना चाहिए उसका भी आपको अच्छा आइडिया होगा। दूसरी एक चीज़ आपको व्यूअर्स मैंने ये कहनी है कि मेरा फेसबुक पर जो पेज है shadibudget, उसको प्लीज़ आप लाइक कर लें, और मेरा इंस्टाग्राम पर भी जो पेज है shadibudget के नाम से, उसको भी आप लाइक कर लें, क्योंकि मैं काफ़ी सारे कमेंट्स का और क्वेश्चंस का जवाब अपने फेसबुक और इंस्टाग्राम के ऊपर देता हूं। तो आपको कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझसे वहां पर भी पूछ सकते हैं। आपसे मिलता हूं मैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।